Hello everyone, it's me Pooja और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तीन ऐसी एक्टिविटीज़ के बारे में जिसको करने से बच्चों के दिमागी विकास की गति बढ़ जाएगी। पहली जो Braistorming activity है, इसमें मैंने तीन पिक्चर्स बनाई हैं। पिक्चर्स के अंदर आप देख रहे होंगे कुछ कुछ नंबर्स मैंने लिखे हैं। इसमें बच्चे को क्या सोचना है कि किस कलर के ऊपर कौन सा नंबर लिखा हुआ है, तो उसी कलर को अपनी फिंगर पे लगा के उस नंबर को एक तरह से हाइड करना है। जैसे और चलना है सीक्वेंस वाइज, मतलब वन टू थ्री, then आया फोर, फोर यानी कि येलो में है, उसके बाद आया फाइव, फाइव मीन्स वो रेड कलर है तो फिर से रेड कलर लिया, उसके बाद सिक्स uh, लिखा हुआ है ब्लू में तो उसके बाद थर्ड फिंगर का यूज़ किया, और सेवन भी ब्लू कलर में लिखा हुआ है तो इसलिए सेवन को भी हाइड करने के लिए ब्लू कलर में फिंगर को थोड़ा सा डिप करना है और फिर सेवन के ऊपर टैप कर देना है। Then eight nine है ब्लैक कलर, उसके लिए यूज़ किया पिंक फिंगर को। तो चार अलग अलग फिंगर्स में चार अलग अलग कलर्स हो गए हैं। तो बच्चा भी ये सोचेगा कि कौन सी फिंगर में कौन सा कलर है। दूसरी चीज़ ये सोचेगा कि कौन सा नंबर आने वाला है, that means कि one then two three four five, मतलब दो चीज़ें जब बच्चे एक साथ सोचते हैं या दो तीन चीज़ें जब एक साथ करते हैं तो उनका माइंड एक्सरसाइज करने लगता है और यही माइंड की जो एक्सरसाइज होती हैं वो बच्चों के दिमाग को तेज करती है। ऑब्वियसली जैसे हम फिज़िकल एक्सरसाइज करते हैं तो उसके बाद एकदम से एक्टिव एनर्जेटिक फील करते हैं, वैसे ही बच्चों का माइंड भी होता है। और ये जो टास्क है इसको करने में भी बच्चा दो तीन चीज़ें एक साथ सोच रहा है। नंबरिंग के बारे में वन टू थ्री के सीक्वेंस में चलना है, कलरिंग के बारे में कि किस फिंगर में एक्चुअल में कौन सी कलर है, और फाइन मोटर स्किल भी इसमें डेवलप हो रहे हैं। आप देख रहे हो बच्चे का फिंगर्स किस किस तरह से मूव कर रही है, चारों फिंगर्स में किस तरह का मूवमेंट हो रहा है। तो यहीं पर पहली एक्टिविटी ख़त्म हो जाती है। बात करते हैं अपनी दूसरी एक्टिविटी के बारे में। इसमें मैंने बनाई है कुछ इस तरह की शीट। अगर ऐसी शीट हम बच्चों को दिखाते हैं तो बच्चे समझ नहीं पाते हैं कि इसमें करना क्या है, उनको सारा कुछ एक जैसा लगता है। इस एक्टिविटी को कराने से जो हमें बेनिफिट होगा वो ये होगा कि बच्चे का माइंड सिस्टमेटिक सोचना शुरू कर देगा कि अगर वन बाय वन एक एक सर्कल को देखा जाए तो इधर ऑरेंज है, उसके बाद ब्लू है, उसके बाद इधर सेकंड वाले में ग्रीन है, ब्लू है, तो एक एक करके अगर बच्चा सॉल्व करना स्टार्ट कर देगा तो उसको एक एक चीज़ समझ में भी आने लग जाएगी। इस कलरिंग शीट को मैंने फिल कराने के लिए वही कॉटन की जो पूजा वाली कॉटन होती है उसको लिया है और कलर में डिप करके, कलर में टैप करके उसको सर्कल के अंदर टैप करना है। इसमें भी बच्चे का वही थिंकिंग प्रोसेस थोड़ा सा बढ़ जाता है कि भाई ये ब्लू है तो इधर ब्लू वाले को उठा के ब्लू को टैप करना है, रेड है रेड को उठा के रेड टैप करना है, इधर मम्मी ने ऑरेंज किया है तो इधर ऑरेंज करना है। और इस तरह के colouring activities को बच्चे बहुत एंजॉय भी करते हैं। हमारा भी मेन मोटिव पूरा हो जाता है कि भाई बच्चों का माइंड डेवलप करना है और बच्चे भी इंजॉय करते हैं। चलते हैं अपनी तीसरी एक्टिविटी की तरफ। इसमें आप देख रहे हैं कि मैंने एक रिंग बनाया है, उसमें डॉट्स कुछ लगाए हैं कलरफुल डॉट्स को वही ईयरबड से बच्चे को इधर देखना है कि कौन सा मम्मी ने किया है और इधर जाके सेम कलर को उठा के सेम कलर से टैप करना है। क्योंकि इस रिंग के अंदर बहुत छोटे छोटे से सर्कल बने हैं तो बच्चे को थोड़ा फोकस भी करना है कि एग्जैक्टली इसी के अंदर वो डॉट आए। और बार बार इस कलरिंग टूल को चेंज करना है। कलरिंग टूल बोल दे रही हूँ मैं इसको, ईयरबड को। तो बार बार इसको चेंज करना है, बार बार ध्यान रखना है कि कौन सा कलर रेड वाला था, कौन सा रेड के बाद करना है। ये बहुत छोटी छोटी सी इमेज है, इसको देखने में जितना आसान लग रही है उतना ये एक्चुअली में नहीं है। इधर देखना है येलो, उसके बाद ग्रीन, रेड, ग्रीन। ये जो प्रोसेस है उसको करने में बच्चे का माइंड काफ़ी अच्छी एक्सरसाइज करता है। और ये तो एक बेसिक आइडिया हो सकता है आप लोगों के लिए। मैंने इसमें रिंग बना दिया है, सर्कल बना दिया है। आपकी अगर बेटी है तो आप एक डॉल की माला बनवा सकती हैं, क्योंकि माला में इसी तरह के कुछ कुछ मोती होते हैं। तो बच्चे के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग आप कुछ भी ऑब्जेक्ट ड्रॉ कर सकते हो। बच्चों के minddevelpment के लिए आप इस तरह की एक्टिविटीज़ कराते रहिए। इसी तरह की सिंपल, इजी और Braistorming activities मैं लेकर आती रहती हूँ जो घर के ही सामान से हम बच्चों को करा सकते हैं। तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना ना भूलें। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you.